हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपनी एग्जाम चैनल पर। मैं आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मैं आपके लिए लाई हूँ SSC GD के प्रैक्टिस सेट की सीरीज, जिसमें आपका प्रैक्टिस सेट चौबीस है, जो कि इसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, इसलिए आप इसे अवश्य लगाएं। इसके साथ पहला क्वेश्चन देखते हैं। अजंता चित्रकला किससे संबंधित है? ऑप्शन ए वैष्णव से संबंधित है, या ऑप्शन बी बौद्ध से संबंधित है, या ऑप्शन सी जैन से संबंधित है, या ऑप्शन डी एलोरा से संबंधित है। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें कि बौद्ध से संबंधित है। यहाँ बौद्ध धर्म से संबंधित चित्रण एवं शिल्पकारी के उत्कृष्ट नमूने मिलते हैं। अजंता की गुफाओं को यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल घोषित किया है। कैलाश का प्रसिद्ध शैलकृत मंदिर निम्नलिखित में से किस स्थान पर है? ऑप्शन ए अजंता में, या ऑप्शन बी बादामी में, या ऑप्शन सी महाबलीपुरम में, या ऑप्शन डी एलोरा में। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये एलोरा में स्थित है इसका मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट इसकी व्याख्या देखते हैं। एलोरा के कैलाश का प्रसिद्ध शैलीकृत मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट राजा कृष्ण प्रथम ने करवाया था। महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित यह मंदिर भगवान शिव के कैलाश मंदिर का प्रतीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वह युद्ध जो भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना में सहायक सिद्ध हुआ। ऑप्शन ए तराइन का पहला युद्ध, या ऑप्शन बी तराइन का दूसरा युद्ध, पानीपत का तीसरा युद्ध, या ऑप्शन डी पानीपत का दूसरा युद्ध। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, तराइन का दूसरा युद्ध था। इसकी व्याख्या देखते हैं। गौरी साम्राज्य के संस बनी वंश के शासक मोहम्मद गौरी ने उन्नीस सौ इक्यानवे में तराइन का पहला युद्ध और ग्यारह सौ बानवे में तराइन का दूसरा युद्ध भारत पर आक्रमण किया। तराइन के पहले युद्ध में गौरी को पराजित हुआ एवं दूसरे युद्ध में पृथ्वीराज चौहान पराजित किया। इस युद्ध के साथ ही भारत में मुस्लिम शासन का मार्ग प्रशस्त हो गया। वह वर्ष उन्नीस सौ राजपूतों का सामंत जयचंद को हराया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लाख बख्श की उपाधि किस शासक को दी गई थी? ऑप्शन ए इल्तुतमिश को, या ऑप्शन बी बलबन को, या ऑप्शन सी रजिया को, या ऑप्शन डी कुतुबुद्दीन ऐबक को। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये कुतुबुद्दीन ऐबक को मिली थी लाख बख्श की उपाधि। इसकी व्याख्या देखते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श की उपाधि दी गई, जिसका अर्थ है लाखों में दान देने वाला। मोहम्मद गौरी ऐबक मोहम्मद गौरी का मुसलमान था एवं इसने तराइन की द्वितीय युद्ध के पश्चात बारह सौ छह में गुलाम वंश की नींव रखी। इसे कुरान खां के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वह मुस्लिम आक्रमणकारी जिसने नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट कर दिया था। ऑप्शन ए अलाउद्दीन खिलजी, या ऑप्शन बी मोहम्मद बिन तुगलक, या ऑप्शन सी मोहम्मद बिन बख्तियार, या ऑप्शन डी मोहम्मद बिन कासिम। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, यह मोहम्मद बिन बख्तियार था जिसने।
नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट कर दिया था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने सेना के प्रमुख मोहम्मद बिन बख्तियार ने नालंदा एवं वहां के संस्कृत ग्रंथों को विक्रमादित्य विश्वविद्यालय को नष्ट कर दिया एवं दिया जो भारतीय इतिहास की अमूल्य धरोहर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस युद्ध ने भारत में मुगल साम्राज्य की नींव रखी? ऑप्शन ए प्लासी के युद्ध में, या ऑप्शन बी तालीकोटा का युद्ध, या ऑप्शन सी पानीपत का युद्ध, या ऑप्शन डी हल्दीघाटी का युद्ध। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये पानीपत का पहला युद्ध था। नेक्स्ट इसकी व्याख्या देखते हैं। पानीपत का पहला युद्ध सन 1526 ईस्वी में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था, परंतु इब्राहिम लोदी की इस युद्ध में हार हुई थी और वह मृत्यु के साथ लोदी वंश का दिल्ली सल्तनत का अंत हो गया और बाबर ने मुगल साम्राज्य की स्थापना की नींव रखी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आगरा शहर का संस्थापक कौन था? ऑप्शन ए फिरोज तुगलक, या ऑप्शन बी मोहम्मद बिन तुगलक, या ऑप्शन सी अलाउद्दीन खिलजी, या ऑप्शन डी सिकंदर लोदी। इसका राइट आंसर है सिकंदर लोदी। नेक्स्ट इसकी व्याख्या देखते हैं। सिकंदर लोदी का कार्यकाल चौदह सौ नवासी से पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी तक रहा। इस दौरान वह अपने साम्राज्य का विस्तार करने में सफल रहा। इसी दौरान पंद्रह सौ चार ईस्वी में सिकंदर लोदी ने आगरा शहर की स्थापना की थी। ये पंद्रह सौ छह में अपनी राजधानी दिल्ली से बदलकर आगरा कर ली थी। इसने ने भूमापन में प्रचलित सिकंदरी गज का आरंभ प्रारंभ करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बाबर की अपनी इच्छा से उसका शव कहाँ पर दफनाया गया? ऑप्शन ए आगरा में, या ऑप्शन बी काबुल में, या ऑप्शन सी लाहौर में, या ऑप्शन डी दिल्ली में। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये काबुल में दफनाया गया था उसकी इच्छा के अनुसार। इसकी व्याख्या देखते हैं। मुगल सम्राट बाबर की मृत्यु पंद्रह सौ तीस ईस्वी में हुई थी। पहले इस उसे आगरा के आराम बाग में दफनाया गया, परंतु बाद में पुनः काबुल में बाबर बगीचे में, जो अब आराम बाग के नाम से भी जाना जाता है, उसमें दफनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सौर प्रणाली से संबंधित नहीं है? ऑप्शन ए क्षुद्र ग्रह, या ऑप्शन बी धूमकेतु, या ऑप्शन सी ग्रह, या ऑप्शन डी निहारिका। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, यह निहारिका है जो सौर प्रणाली से संबंधित नहीं है। इसकी व्याख्या देखते हैं। निहारिका और सौर प्रणाली का भाव नहीं है, क्योंकि निहारिका घूमते हुए गैसों का बादल है। सूर्य तथा उसके ग्रहों की उत्पत्ति इन्हीं गैस के बादलों से हुई है। क्षुद्र ग्रह, धूमकेतु, ग्रह, सूर्य, उल्काएं संयुक्त रूप से सौरमंडल के भाग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पल्सर क्या होते हैं? ऑप्शन ए पृथ्वी की ओर जा रहे तारे, या ऑप्शन बी पृथ्वी से दूर जा रहे तारे, या ऑप्शन सी तेजी से घूमने वाले तारे, या ऑप्शन डी उच्च तापमान वाले तारे। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, वे तेजी से घूमने वाले तारे हैं। इसकी व्याख्या देखते हैं। पल्सर तेजी से घूमने वाले तारे हैं जो चंद्रशेखर सीमा से अधिक द्रव्यमान होने के कारण इसकी कक्षा में मुक्त घूमते हैं। हुए इलेक्ट्रॉन अत्यधिक वेग के कारण नाभिक से बाहर चले जाते हैं और सिर्फ न्यूट्रॉन बच जाता है। इस व्यवस्था को पल्सर या न्यूट्रॉन तारा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पृथ्वी और सूर्य अधिकतम दूरी पर कब होते हैं? ऑप्शन ए तीन जनवरी को, या ऑप्शन बी बीस दिसंबर को, या बाईस सितंबर को, या ऑप्शन डी चार जुलाई को। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये चार जुलाई को अधिकतम दूरी पर होते हैं। इसकी व्याख्या देखते हैं। पृथ्वी जब सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है तो इसे आमतौर पर कहते हैं। ऐसी स्थिति में चार जुलाई को होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन का मुख्य कार्य क्या है? ऑप्शन ए मुद्रा आपूर्ति का निर्धारण करना, या ऑप्शन बी राष्ट्रीय आय के अनुमानों का संग्रह करना, या ऑप्शन सी रोजगार के बारे में विस्तृत आंकड़ों का संग्रह, या ऑप्शन डी मूल्य निर्धारण। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, यह राष्ट्रीय आय के अनुमानों का संग्रह करना है। नेक्स्ट इसकी व्याख्या देखते हैं। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन एक सरकारी एजेंसी है तथा यह सांख्यिकी कार्यक्रम कार्यान्वयन के अंतर्गत कार्य करती है। पीएसओ की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में सांख्यिकी प्रणाली के निर्माण में तकनीकी नेतृत्व प्रदान करने के उद्देश्य से की गई है। सीएसओ के कार्य, पहला कार्य सांख्यिकी एजेंसियों का सलाहकार, दूसरा कार्य राष्ट्रीय खाता आंकड़ों की तैयारी या प्रकाशन, या तीसरा कार्य आर्थिक गणना का आयोजन, या चौथा कार्य इसका वर्तमान समय में भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीयकृत उद्यम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्गीज कुरियन संबंधित है। ऑप्शन ए नीली क्रांति से, या ऑप्शन बी श्वेत क्रांति से, या ऑप्शन सी पीली क्रांति से, या ऑप्शन डी हरित क्रांति से। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, यह श्वेत क्रांति से संबंधित है। इसकी व्याख्या देखते हैं। वर्गीज कुरियन को भारत में श्वेत क्रांति का पितामह कहा जाता है। श्वेत क्रांति ने भारत को दुग्ध उत्पादन में अग्रणी देशों की श्रेणी में लाकर खड़ा कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आर्थिक नियोजन हिस्सा है। ऑप्शन ए मिश्रित अर्थव्यवस्था का, या ऑप्शन बी समाजवादी अर्थव्यवस्था का, या ऑप्शन सी दोहरी अर्थव्यवस्था का, या ऑप्शन डी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, दोहरी अर्थव्यवस्था है। इसकी व्याख्या देखते हैं। समाजवादी अर्थव्यवस्था एक ऐसा तंत्र है जिसमें वस्तुओं को सामाजिक स्वामित्व वाली होती हैं और साथ ही इस व्यवस्था में उत्पादन के साधनों पर राज्य का नियंत्रण होता है। इसलिए आर्थिक नियोजन अर्थव्यवस्था की कार्यप्रणाली का एक तंत्र है जो समाजवादी अर्थव्यवस्था के अंतर्गत किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शेयर बाजार के संदर्भ में आईपीओ का पूर्ण रूप क्या है? ऑप्शन ए तत्काल भुगतान आदेश, या ऑप्शन बी आंतरिक नीति अनुग्रह, या ऑप्शन सी आरंभिक सार्वजनिक प्रस्ताव, या ऑप्शन डी अंतरराष्ट्रीय भुगतान अनुग्रह। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये प्रारंभिक सार्वजनिक प्रस्ताव है। नेक्स्ट इसकी व्याख्या देखते हैं। आईपीओ का पूर्ण रूप आरंभिक सार्वजनिक प्रस्ताव है। आईपीओ के द्वारा किसी कंपनी के शेयर पहली बार जनता में प्रस्तावित किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व बैंक को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक, या ऑप्शन बी अंतर्राष्ट्रीय पुनर्वास और विकास बैंक, या ऑप्शन सी अंतर्राष्ट्रीय विकास बैंक, या ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, यह अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक है। इसकी व्याख्या देखते हैं। विश्व बैंक समूह में इन संगठनों को शामिल किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक है, अंतर्राष्ट्रीय विकास एजेंसी है, अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम है, बहुपक्षीय निवेश गारंटी एजेंसी, निवेश विवाद निपटान के लिए अंतर्राष्ट्रीय सेंटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व व्यापार संगठन बनाया गया था। नेक्स्ट पहला क्वेश्चन देखते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचानवे में, या ऑप्शन सी उन्नीस सौ सतानवे में, या ऑप्शन डी उन्नीस सौ निन्यानवे में। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये उन्नीस सौ पचानवे में संगठित बनाया गया है। इसकी व्याख्या देखते हैं। विश्व व्यापार संगठन को जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को बनाया गया। इसने निःशुल्क और व्यापार पर सामान्य समझौते को प्रस्तावित किया था, जिसे 1948 में बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तिलहन उत्पादन कार्यक्रम शुरू किया गया था। ऑप्शन ए उन्नीस सौ छियासी में, या ऑप्शन बी उन्नीस सौ सतासी में, या ऑप्शन सी उन्नीस सौ अठासी में, या ऑप्शन डी उन्नीस सौ नब्बे में। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, उन्नीस सौ छियासी में किया गया था। इसकी व्याख्या देखते हैं। तिलहन दाल एवं मक्का पर प्रौद्योगिकी मिशन की शुरुआत उन्नीस सौ छियासी में की गई थी। इसका मुख्य उद्देश्य तिलहन उत्पादन के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाना था। इस मिशन के अंतर्गत निम्न योजनाओं को लागू किया गया था। तिलहन उत्पादन कार्यक्रम उन्नीस सौ छियासी, राष्ट्रीय विकास दल कार्यक्रम 1990 से उन्नीस सौ इक्यानवे, त्वरित मक्का विकास कार्यक्रम उन्नीस सौ पचानवे से उन्नीस सौ छियानवे तक, ताड़ तेल विकास कार्यक्रम उन्नीस सौ बानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
जीव विज्ञान की वह शाखा जिसमें कोशिकाओं का अध्ययन किया जाता है कहलाती है। ऑप्शन ए साइटोलॉजी, या ऑप्शन बी हिस्टोटोलॉजी, या ऑप्शन सी साइकोलॉजी, या ऑप्शन डी फिजियोलॉजी। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये साइटोलॉजी है जो जीव विज्ञान की शाखा में कोशिकाओं का अध्ययन कहलाती है। नेक्स्ट इसकी व्याख्या देखते हैं। कोशिका जीवन की मौलिक इकाई है। विज्ञान की यह शाखा जिसमें कोशिकाओं का अध्ययन किया जाता है उसे कोशिका विज्ञान या साइटोलॉजी कहते हैं। रॉबर्ट एवं कोशिका विज्ञान के जनक कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यूकैरियोटिक कोशिकाओं में प्लाज्मा झिल्ली किसकी बनी होती है? ऑप्शन ए फॉस्फोलिपिड की, या ऑप्शन बी लाइपोप्रोटीन की, या ऑप्शन सी प्रोटीन की, या ऑप्शन डी फॉस्फोप्रोटीन की। इसका आपको राइट आंसर बता दें, ये फॉस्फोलिपिड है इसका राइट आंसर। इसकी व्याख्या देखते हैं। प्लाज्मा झिल्ली एक अर्धपारगम्य झिल्ली है जो फॉस्फोलिपिड झिल्ली दो परतों की बनी होती है जो कोशिका के चारों तरफ रहती है। ज्यादातर फॉस्फोलिपिड में डाइग्लाइसराइड तथा फॉस्फेट ग्रुप पाए जाते हैं जिन्हें क्लोरिन कहते हैं। पहली बार यह अंडे के योक में पाया गया। धन्यवाद। हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।